पूरे भारत के जितने भी डॉक्टर हैं, पाली में कहें तो रोगहारी, रोग का हरण करने वाले रोगहारी, उन सभी समण Doctors की, समण मतलब S C, S T, O B C के जो Doctors हैं, उनकी एक बड़ी सभा, बड़ा सन्निपात बहुल, बड़ा सम्मेलन लखनऊ में 26 दिसंबर 2021 को एक रिजोर्ट्स के अंदर होना तय हुआ है। समण संघ WE THE PEOPLE, हम भारत के लोग जो संघ के तहत में हैं, यानी हमारे पुराने संघ के नियम के अनुसार है। इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? कोविड के दौरान देखा गया कि जो समण समाज है, S C, S T, O B C, उस तक सही जानकारी का भी अभाव था, क्योंकि सभी चीज़ लगभग बंद हो गई। एक फ़ोन खुले हुए थे जिससे लोगों को जानकारी मिल सकती थी, मगर कोई नेटवर्क ना होने के कारण, कोई आपस में संबंध ना होने के कारण, कोई हमारा संग नहीं होने के कारण, हम आपस में जुड़े हुए नहीं थे। इस कारण से जितने भी भारत के डॉक्टर हैं वो अपने समाज की सेवा फ़ोन से नहीं कर पाए। वो नहीं बता पाए फ़ोन पर कि किस व्यक्ति के क्या लक्षण हैं कोविड के, क्या उसको दवाई देनी है, कैसे बचाव करना है, किस हॉस्पिटल में जाना है, किस हॉस्पिटल में नहीं जाना है, क्या खाना है, क्या पीना है, कब सोना है, कैसी दवाई नहीं लेनी है। ये जो सारी बातें एक डॉक्टर मेडिकल हेल्प एक फ़ोन पर दे सकता था, वो चाह कर भी नहीं दे पाए। तो ये आवश्यकता महसूस हुई कि हम सारे जितने भी भारत के समण संघ के लोग हैं वो अपने सारे डॉक्टर से बात करें और जितने भी डॉक्टर हैं समण संघ के वो सारे के सारे समण समाज से बात करें और उनका एक आपस में बात करने का जाल बनाएं, नेटवर्क बनाएं, एक संबंध स्थापित करें। तो उसके लिए बहुत सारे Doctors WE THE PEOPLE की जो जूम मीटिंग होती है उस पर आने लगे, वहाँ बात बनने लगी और फिर Doctors ने मेडिकल हेल्प और मेडिकल सहायता जूम पर मीटिंग लगाकर भी देनी शुरू कर दी। और फिर ये तय हुआ कि लखनऊ में ड्रीम रिजॉर्ट्स के अंदर वहाँ एक मीटिंग में हम सब मिलेंगे। वहाँ मेडिकल के लोग भी होंगे और जो मरीज हैं या जो साधारण लोग हैं हमारे जैसे, वो लोग भी वहाँ आएंगे। उनका एक बाकायदा सम्मेलन होगा। वहाँ Doctors बताएंगे कि वो अपने समाज S C, S T, O B C के लिए, उसकी हेल्थ के लिए, उसकी सेहत के लिए, उसको बचाने के लिए जो अपने समाज, समण समाज है, जो समण संघ है, उसके जो छोटे छोटे बच्चे हैं या जो माँ के पेट में अभी बच्चे हैं या जो महिलाएं हैं या जो बूढ़े लोग हैं, उनकी मेडिकल हेल्प कैसे कर सकते हैं, कैसे उन तक चिकित्सीय सहायता पहुंचा सकते हैं। तो इस सारे हेल्प करने के लिए, इस सारी बात को आगे बढ़ाने के लिए, ताकि समाज सुरक्षित रहे और हेल्थी रहे, स्वस्थ रहे, वहाँ पर एक मीटिंग आयोजित की जा रही है 26 दिसंबर 2021 को। भारत की पहली ऐसी मीटिंग है जो समण समाज के सभी Doctors वहाँ इकट्ठे होंगे। इससे पहले कभी इतनी संख्या में Doctors पूरे भारत में इकट्ठे नहीं हुए और ना ही कहीं Doctors की कोई मीटिंग हुई। तो जो भी Doctors आपकी जानकारी में हैं या आप डॉक्टर हैं या डॉक्टर से संबंधित कोई पेशा रखते हैं, नर्स हैं या वार्ड बॉय हैं या कहीं कोई एम्बुलेंस चलाते हैं या कोई मेडिकल स्टोर आपका है, यानी पैरामेडिकल सर्विसेज, नर्स स्टाफ जो भी हैं, तो वो सभी के लिए इसमें आमंत्रित है कि वो समाज की सेवा करने के लिए आएँ, मीटिंग में आएँ। और जो हमारे जैसे नॉन मेडिकल लोग हैं, जो मरीज कह सकते हैं या जिनको आवश्यकता है या जो मरीज तक पहुंचा सकते हैं, वो सब भी वहाँ पर आएँ। मैं इस वीडियो के आखिर में आपको कुछ फ़ोन नंबर और वो पता इसमें दूंगा जो लखनऊ में जहाँ पर ये मीटिंग हो रही है। आपकी जानकारी में अगर कोई डॉक्टर या नर्स या वार्ड बॉय या कोई मेडिकल स्टोर वाला या कोई एम्बुलेंस वाला या किसी भी तरह की मेडिकल हेल्प वाला अगर है तो उस तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाएं ताकि वो आए। समण संघ के मीटिंग में आने के कुछ नियम हैं, क्योंकि समण संघ किसी से भीख नहीं लेता, चंदा नहीं लेता, दान नहीं लेता। एक ये स्वावलंबी, स्वाभिमानी, अपने पैरों पे खड़े होने वाला और सेल्फ फाइनेंस का एक समण संघ वही है जो बुद्ध से पहले समाज में हमारे में हुआ करता था। छोटी वगैरह छोटी मोटी मीटिंग होती हैं तो उस मीटिंग में तो सभी लोग अपना खाना लेके आते हैं, मिल के बैठ के खाते हैं। पराठे और अचार लाने का नियम है, पराठे सबके एक साथ मिलते हैं, अचार मिल जाता है और सब बैठ के मीटिंग के बाद में खाते हैं। जगह फ्री की लेते हैं और कोई Ambedkar भवन, कोई कबीर भवन, कोई रविदास भवन, कोई वाल्मीकि भवन, कोई सतनामी भवन, कोई गाडगे भवन, कैसा भी कोई भवन जो हमारे संत महापुरुष का है या कोई पार्क है या किसी के घर की छत है, वो जगह इस्तेमाल करते हैं। तो कोई खर्चा नहीं करते हैं। मगर चूंकि ये जो मीटिंग है Doctors ने डिसाइड की है और डॉक्टर समण संघ के डॉक्टर संघ का हिस्सा है, तो उन्होंने बाहर से भी बहुत सारे लोग बुलाए हैं। तो संभव नहीं है कि सब अपना खाना लेके आएँ और इतनी बड़ी जगह उनको कहीं फ्री की नहीं मिल रही थी, इसलिए उन्होंने ड्रीम रिजॉर्ट्स के अंदर ये कार्यक्रम रखा। रिजॉर्ट्स में प्लेट काफ़ी महंगी है, मगर उन्होंने अपने एफर्ट से थोड़ी कम कराई है। तो आपको वहाँ एक ब्रेकफास्ट और एक लंच और एक वहाँ पर हाई टी यानी चाय जो शाम की है वो वो मिलेगी और बैठने का, हॉल का, सबका किराया मिला के और खाने की प्लेट का खर्चा मिलाकर एक हज़ार रुपये मिनिमम हर व्यक्ति को अपने खर्चे का और हॉल में बैठने का देना होगा। ये कंपलसरी है, इसमें किसी की छूट नहीं है। चाहे वहाँ काम करने वाले लोग हैं, चाहे उनके बच्चे हैं, चाहे उनके रिश्तेदार हैं, चाहे कोई पत्नी है, चाहे कोई पति है, एक व्यक्ति को वहाँ आना है और ये खर्चा देना है। इससे ज़्यादा खर्चा नहीं देना है और ये खर्चा अपने खाने का देना है। वहाँ जाकर, जाने से पहले वहाँ चाहें तो जमा करा सकते हैं और इसमें Doctors के नंबर हैं, चाहें तो Doctors को पेटीएम या जैसे भी डॉक्टर कहें फ़ोन पे बात कर लें, उनको दे सकते हैं। क्योंकि समण संघ किसी से पैसे लेता नहीं, इसलिए जितनी मीटिंग करता है वो खुद के अपने पैसे से सेल्फ फाइनेंस में करता है। क्योंकि समण संघ पैसे कलेक्ट नहीं करता, इसका कोई अकाउंट नहीं है, इसका कभी कोई अकाउंट बनेगा भी नहीं, इसलिए हैंड टू हैंड जो कार्यक्रम होता है वहाँ पैसे इकट्ठे होते हैं और वो वहीं खर्च हो जाते हैं और वहीं हिसाब बराबर हो जाता है। अगर पैसे कम पड़े, खर्च ज़्यादा हुआ तो डॉक्टर आपसे मांगेंगे नहीं, और अगर पैसे ज़्यादा हो गए और खर्चा कम हुआ तो जितने जिसके पैसे हैं उतने उसके वापस पेटीएम से या जो उसका अकाउंट है उसमें वापस हो जाएंगे, ऐसा नियम है। तो वहाँ बहुत सारे Doctors आएंगे, जो बिना डॉक्टर हैं, नॉन मेडिकल लोग हैं, वो भी बहुत सारे आएंगे। एक परिवार की तरह माहौल रहता है, परिवार की तरह लोग आते हैं। अगर आप बाहर से आ रहे हैं, लखनऊ से दूर से आ रहे हैं, आपको रुकना है तो Doctors को फ़ोन करें, बताएं। रुकने का खर्चा आपका अपना भी हो सकता है और कुछ उन्होंने व्यवस्था की है जहां रुकने की। कुछ Doctors ने अपने घर, अपने रूम वगैरह भी दिए हैं समाज के लिए। अगर वो आपको मिलता है तो उसमें तो फिर कोई खर्चा है ही नहीं। जैसे आपकी सुविधा, जैसे आपकी परेशानी होगी, वो उसको देखेंगे। मीटिंग बहुत साधारण तरीके से होती है, बहुत अच्छे तरीके से होती है, पारिवारिक माहौल में होती है। वहाँ नेतागिरी नहीं होती है। समण संघ में कोई भी नेता नहीं होता, संघ में कोई नेता नहीं होता, संघ खुद अपना नेता संघ ही होता है। यानी लोग ही नेतृत्व करते हैं, लोग ही डिसीजन लेते हैं, लोग ही सारे काम करते हैं। आप इस मीटिंग को देखने के लिए ज़रूर आइए, सुनने के लिए ज़रूर आइए। देखिए कि आपके Doctors पहली बार भारत में इकट्ठे होकर क्या करने जा रहे हैं आपके लिए। जैसा कि बाबा साहब ने कहा था कि अगर दस डॉक्टर, बीस इंजीनियर और तीस वकील अगर एक साथ मिल जाएँ तो इस समाज के सारे दुख दर्द दूर हो जाएँगे। तो Doctors ने पहल की है। उसके बाद में इंजीनियर्स की मीटिंग लगेगी, उसके बाद में एडवोकेट्स की मीटिंग लगेगी। अगर आप इंजीनियर हैं या एडवोकेट हैं या प्रोफेसर हैं या डॉक्टर हैं या प्राइमरी टीचर हैं या सरकारी कर्मचारी हैं या किसी प्राइवेट फर्म में कर्मचारी हैं, आप समूह इकट्ठा करना चाहते हैं, संघ बनाना चाहते हैं वहाँ पर, तो आप ज़रूर आइए, क्योंकि अगली मीटिंग इंजीनियर्स की होगी, उसके बाद Doctors की होगी, उसके बाद प्रोफेसर्स की होगी और ये मीटिंग लगातार चलती रहेंगी, क्योंकि संघ कभी ख़त्म नहीं होता, संघ हमेशा इंटैक्ट रहता है। ये वो संघ है जो बुद्ध से भी पहले, बुद्ध के और हमारे जो महापुरुष थे, जो हमारे दादा दादी और परदादा परदादी थे, उन्होंने ये बनाया था। वही संघ है, सारे नियम वही हैं। जो समण समाज में पैदा हुआ है वो इसका मेंबर होता है। आप अगर समण समाज में पैदा हुए हैं तो इसके मेंबर हैं। मीटिंग में आइए और इस वीडियो को जितना आगे हो सके उतना आगे भेजिए। इसमें कुछ Doctors के नंबर हैं, उनसे बात कीजिए और मीटिंग में आकर देखिए क्या होता है क्या नहीं होता है। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।